हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका UNIQMEDICINE यूट्यूब चैनल पर। और गाइज आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे Diclofenac Injection के बारे में कि इस इंजेक्शन के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या आते हैं और ये मेडिसिन कॉन्ट्राइंडिकेटेड किसके लिए है, साथ ही ये क्या बेनिफिट्स करेगी, क्या फ़ायदे करेगी, इसको लेते समय क्या आपको सेफ्टी टिप्स फॉलो करने हैं। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में गाइस जानने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। तो दोस्तों Diclofenac Injection जो कि इस मेडिसिन का साल्ट नेम है, मतलब कि दवाई का मूल नाम है, जेनरिक नेम इसको कह सकते हैं। और गाइज यहाँ हम बात करें इसके ब्रांड नेम की तो ये है Dynapar Injection, जो कि काफ़ी पॉपुलर इंजेक्शन है। दोस्तों डायनापार जो इसका नाम है ये कंपनी ने इसको दिया है और डिक्लोफेनेक इसका साल्ट कंपोजिशन रहता है, मतलब कि इसका जेनरिक नेम होता है और ये प्रिस्क्रिप्शन वाला ड्रग है। तो गाइज अगर हम इस मेडिसिन के फ़ायदे देखें कि इसके कौन-कौन से फ़ायदे होते हैं जो मरीज़ को मिलते हैं, कि अगर किसी को हड्डियों में दर्द होता है, जॉइंट्स में दर्द होता है, तो ये इसके फ़ायदे हैं कि इस दर्द को ठीक करेगा, मतलब इसको ठीक करने का काम करता है। इसके अलावा किसी को बॉडी पेन हो रहा है तो बॉडी पेन के लिए काफ़ी अच्छा है। अगर किसी को किडनी स्टोन हो जाते हैं और किडनी स्टोन होने की वजह से बहुत भयंकर पेन होता है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है, तो उस कंडीशन में इसको ठीक करता है। दोस्तों किसी को इंजरी हो जाती है और इंजरी में जो पेन होता है उसमें काफ़ी फ़ायदेमंद है कि अगर किसी को कोई एक्सीडेंट हो गया तो एक्सीडेंटली उनको कोई काफ़ी इंजरी हो गई, चोट लग गई, यदि किसी का कोई हाथ कट गया, कोई घाव लग गया बॉडी पे और घाव जो है गहरा है, डीप कट लगा है, तो ऐसे डीप कट में जो पेन होता है तो ये इंजरी के पेन कहलाते हैं, इनको ठीक करती है। इसके अलावा दोस्तों ये मसल्स पेन के लिए काफ़ी अच्छी है कि अगर किसी को मांसपेशियों में दर्द है, मान लीजिए मांसपेशियों में दर्द हो रहा है, तो इस कंडीशन को ठीक करता है, काफ़ी आराम करता है इसमें। इसके साथ ही अगर किसी को हेडेक है और माइग्रेन जैसी जो है प्रॉब्लम हो रही है तो इसके लिए अच्छा होता है गाइस। बैक एक यानी कमर दर्द के लिए अच्छा होता है कि अगर किसी को कमर के जो मसल्स हैं वो खिंच गए हैं या फिर किसी भी रीज़न से कमर में पेन हो रहा है तो यहाँ भी काफ़ी अच्छा काम करता है दोस्तों। इसके साथ ही डेंटल पेन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है कि अगर किसी को डेंटल पेन है, मान लीजिए दांत का दर्द है कि यदि किसी का दांत ख़राब है, दांत को निकाल दिया तो उस समय जो पेन होता है उसको रोकता है। यदि किसी के दांत का कोई सर्जरी वगैरह हुआ है, गम्स का कोई कट है, गम्स में कोई घाव हुआ है, इन्फेक्शन हुआ है मसूड़ों में, तो ऐसे जो दर्द होते हैं इनको ठीक करता है। टूथ पेन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो ओवरऑल गाइज अगर हम एक शब्द में बात करें तो ये एक ऐसा इंजेक्शन है जो कि आपको सभी तरह के लगभग जो दर्द होते हैं, पेन होते हैं, इनको ठीक करता है। तो दोस्तों ये इसके फ़ायदे हो जाते हैं। अब हम बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट की कि इसको लेने के बाद क्या साइड इफ़ेक्ट पेशेंट में आ सकते हैं।
तो गाइज इस मेडिसिन को लेने के बाद में आपको जो है उल्टी मितली हो सकती है, आपका जी मिचला सकता है, हेडेक वगैरह लग सकता है और इसके अलावा आपका जो एब्डोमेन है वो अपसेट हो सकता है, पेट खराब हो सकता है, आपको सर दर्द हो सकता है, उल्टी मितली लग सकती है और स्किन पर रैशेज़ वगैरह आ सकते हैं। तो ये कुछ सिम्टम्स हैं जो कॉमन किसी भी पेशेंट में आ सकते हैं। अगर ये सिम्टम्स थोड़े समय के लिए आते हैं तो आप जो है घबराएं नहीं, डरे नहीं। अगर ये सिम्टम्स लगातार बने रहते हैं तो फिर आपको अपने डॉक्टर से मिलकर उनको सारी बातें बतानी है और जिससे कि आपके जो डॉक्टर हैं वो आपको एक सही ट्रीटमेंट दे सकें। तो ये आपको ध्यान रखना है। दोस्तों इस इंजेक्शन को लेने के बाद आपको दारू नहीं पीनी है, मतलब कि लिक्वर का कंज्यूम नहीं करना है, शराब नहीं पीनी है, वरना ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, नुकसान कर सकता है। इसके साथ ही अगर आप प्रेगनेंसी प्लानिंग कर रही हैं तो एक बार डॉक्टर को ज़रूर बताएं और अगर आपका ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, बच्चे को दूध पिलाती हैं तो भी डॉक्टर से कंसल्ट करें, जिससे किसी भी तरह का आपको नुकसान ना हो। गाइज अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इसका एमआरपी क्या रहता है। तो गाइज इसका जो एमआरपी है वो बीस रुपये से लेकर पच्चीस रुपये रहता है। तो आप इसको मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हैं और इसके अलावा आप इसको ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। तो गाइज़ ये थी इस डायनापार यानी कि Diclofenac Injection के बारे में एक जानकारी वीडियो। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि वीडियो आपके लिए पसंद आएगा और आप इस वीडियो से ज़रूर कुछ नया सीखेंगे। तो आज की वीडियो में गाइज़ इतना ही है, आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए सेफ रहें, अपना ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। जय हिंद, वंदे मातरम।